नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी के दो राजनीतिक सिद्धांतों की बड़ी चर्चा होती है। एक सिद्धांत तो प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दिया कि कांग्रेस मुक्त भारत बनाना है। बाद में यह कहा गया कि कांग्रेस फिजिकल कांग्रेस की बात नहीं हो रही है, कांग्रेस की जो मानसिकता है, जो माइंडसेट है, कांग्रेसी सोच है, उससे देश को मुक्त करना है। लेकिन आज तक वो नारा दिया जाता है कांग्रेस मुक्त भारत का। और दूसरा सिद्धांत है वंशवाद की राजनीति को खत्म करने का, क्योंकि प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी दोनों मानते हैं कि ये लोकतंत्र के लिए खतरा है। तो कांग्रेस मुक्त भारत बनाना है और भारत की राजनीति को वंशवाद से मुक्त करना है, ये दो सिद्धांत हैं। और इन दोनों इन दोनों सिद्धांतों को पूरा करने के लिए BJP ने एक बड़ा अनोखा सा तरीका अपनाया हुआ है। वो अनोखा तरीका यह है कि कांग्रेस के तमाम नेताओं को BJP में शामिल कर लो तो कांग्रेस खत्म हो जाएगी, और कांग्रेस के तमाम वंशवादी नेताओं को BJP में शामिल कर लो तो वंशवाद भी खत्म हो जाएगा। तो इस तरीके से BJP कांग्रेस से भी लड़ रही है और कांग्रेस के वंशवाद से भी लड़ रही है। और ये ये अभी हाल के दिनों में पिछले एक हफ्ते में बहुत स्पष्ट देखने को मिला है। कांग्रेस पार्टी के तमाम बड़े नेताओं ने एके एंटनी के बेटे अनिल एंटनी का कांग्रेस BJP में स्वागत किया। माफ करिएगा, BJP के तमाम बड़े नेताओं ने, BJP के तमाम बड़े नेताओं ने कांग्रेस के दिग्गज नेता एके एंटनी के बेटे अनिल एंटनी का अपनी पार्टी में स्वागत किया। तो अनिल एंटनी क्या किसी वंशवाद का, का प्रतिनिधि चेहरा नहीं है? उनके पिता कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे हैं, केरल के मुख्यमंत्री रहे हैं, केंद्रीय मंत्री रहे हैं और Sonia Gandhi के सबसे विश्वस्त लोगों में रहे हैं। तो उन एके एंटनी के बेटे अनिल एंटनी को पूरे जोश खरोश के साथ, धूम धड़ाके के साथ BJP ने शामिल कराया अपनी पार्टी में। और उसके थोड़े ही दिन के बाद चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के प्रपौत्र सी आर केसवन को कांग्रेस पार्टी में, में से छोड़ से निकाल करके BJP में शामिल कराया गया। तो ये अनिल एंटनी और सी आर केसवन ये दो ताजा मिसाल हैं जो अभी शामिल हुए हैं भारतीय जनता पार्टी में। तो ये वंशवाद का विरोध भारतीय जनता पार्टी को इस तरह से करना है। भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस मुक्त करने का जो अभियान चला रही है उसमें उसको इस बात की चिंता परवाह नहीं है कि किस तरह का, किस स्तर का नेता पार्टी में आता है। वो अगर भाजपा में आता है तो कितना उपयोगी हो सकता है। उस भारतीय जनता पार्टी को यह है कि कोई भी नेता कांग्रेस का छोड़ करके BJP में आ जाए तो उसका स्वागत किया जाएगा और उसको बड़ा पद भी दिया जा सकता है। हो सकता है कुछ लोगों को नहीं भी मिले, लेकिन उसका स्वागत जरूर किया जाएगा बड़े पैमाने पर। जैसे अभी आंध्र प्रदेश के, संयुक्त आंध्र प्रदेश के आखिरी मुख्यमंत्री रहे किरण रेड्डी का BJP में स्वागत किया गया है। उनकी कोई हैसियत अब नहीं बची है। कांग्रेस उन्होंने छोड़ा था, इस नाम पर छोड़ा था कि कांग्रेस ने आंध्र प्रदेश का बंटवारा किया है और तेलंगाना राज्य बनवाया है। इस नाम पर वो कांग्रेस छोड़ करके गए थे और उन्होंने अपनी पार्टी बनाई थी। उनकी पार्टी ने चुनाव भी लड़ा था, लेकिन एक भी सीट उनकी पार्टी नहीं जीत पाई। उसके बाद वो खुद भी 2014 के बाद कहीं कोई चुनाव नहीं जीत पाए।
लेकिन उनका बड़े जोर शोर से भारतीय जनता पार्टी में स्वागत किया गया, उनको भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराया गया और पार्टी ये मान रही है कि उनके दम पर आंध्र प्रदेश में भाजपा को खड़े होने की, पैर रखने की जगह मिल जाएगी। तो ये किरण रेड्डी का अभी आए हैं, लेकिन इसके पहले कई उम्र दराज नेता, पुराने नेता जिनकी कोई उपयोगिता कांग्रेस में भी नहीं बची थी, वो BJP में चले गए। 80 साल की उम्र में कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एस एम कृष्णा BJP में शामिल हुए थे। किसी को उनकी उपयोगिता का अंदाजा नहीं था कि वो BJP के किस काम आएंगे। कांग्रेस ने उनको मुख्यमंत्री बनाया था, विदेश मंत्री रहे थे और उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की जैसी भारत के लिए जैसी शर्मिंदगी पैदा की थी उसकी भी मिसाल नहीं है। वो संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में पुर्तगाल के विदेश मंत्री का जो भाषण छूट गया था डायस पर, उसी को पढ़ने लगे थे और तब BJP ने इसके लिए उनकी बड़ी आलोचना भी की थी। लेकिन वो भी BJP में चले गए अस्सी साल की उम्र में और जाकर के न खुदा मिला न विसाले सनम, उनको कुछ नहीं मिला। उल्टे उनके दामाद के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियों की जांच चलती रही, आयकर का छापा पड़ता रहा और अंततः उनके दामाद ने आत्महत्या कर ली। तो ये किसी तरह का न कोई राजनीतिक फायदा हुआ, न केंद्रीय एजेंसियों की जांच से किसी तरह की मदद मिली। उनको कोई पद मिलना था, कहा जाता रहा कि वो राज्यपाल बन सकते हैं या उनको कोई पद भी नहीं मिला, लेकिन वो BJP में पड़े रहे। बाद में पद्म भूषण से उनको सम्मानित किया गया। उसी तरह से 80 साल के करीब उम्र में पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह BJP में शामिल हो गए। कांग्रेस ने उनको पिछले 30 साल में कांग्रेस को पंजाब में दो बार सरकार बनाने का मौका मिला और दोनों बार कांग्रेस ने कैप्टन अमरिंदर सिंह को मुख्यमंत्री बनाया। वो 9 साल मुख्यमंत्री रहे, लेकिन जैसे ही मुख्यमंत्री पद से हटाया गया उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी और वो उन्होंने पहले अपनी पार्टी बना करके BJP से तालमेल किया और बाद में सीधे पार्टी का विलय करके BJP में चले गए। इसी तरह चार दशक से ज़्यादा समय तक कांग्रेस में राजनीति कर चुके गुलाम नबी आज़ाद अभी पार्टी छोड़ करके अलग हुए हैं, उन्होंने अपनी पार्टी बनाई है और ये तय मानना चाहिए कि वो भी कैप्टन अमरिंदर सिंह या एस एम कृष्णा या किरण रेड्डी की गति को प्राप्त होंगे। अंततः उनका भी ठिकाना भारतीय जनता पार्टी होगी। ये चारों नेता ऐसे हैं जो जिनको कांग्रेस ने मुख्यमंत्री बनाया था, बड़े पद दिए थे और ये BJP में तीन चले गए हैं, चौथे के जाने की चर्चा है। तो इस तरह से कांग्रेस के तमाम जो बड़े नेता हैं, पुराने जो Sonia Gandhi के साथ थे, राजीव गांधी के साथ थे, ऐसे दिग्गज नेता उम्र के आखिरी पड़ाव पर हैं। BJP को पता है कि उनकी कोई उपयोगिता नहीं है चुनावी राजनीति में या किसी राज्य की राजनीति में उनकी कोई उपयोगिता नहीं है, इसके बावजूद उनको BJP में शामिल कराया जा रहा है। और इस तरह से ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस मुक्त भारत का सपना BJP का ऐसे पूरा होगा। इसी तरह से जो जो जैसे बताया कि अनिल एंटनी हो या सी आर केसवन हो, जिनके बाप दादा बड़े नेता थे कांग्रेस के, आज़ादी की लड़ाई में शामिल थे, उन सबको ले लिया गया, उन सबको BJP में लिया जा रहा है और बाजाबता इस बात का प्रचार भी हो रहा है। ये बड़ी हैरानी की बात है कि ये ये पोस्ट देखने को मिला सोशल मीडिया में कि जवाहरलाल नेहरू का परनाती वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी में है, लाल बहादुर शास्त्री का नाती सिद्धार्थनाथ सिंह भारतीय जनता पार्टी में है, मोरारजी देसाई का परपोता भारतीय जनता पार्टी में है, सी आर केसवन के का परपोता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गया। मतलब जो तमाम महान स्वतंत्रता सेनानी थे उनके पोते पर पोते भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं और इस आधार पर यह समझा जा रहा है, ये कहा जाने लगेगा थोड़े समय के बाद कि भारतीय जनता पार्टी ही है जिसने आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी, क्योंकि आज़ादी की लड़ाई लड़ने वाले तमाम लोगों के नाती पोते उस पार्टी में हैं। तो ये भी पोस्ट देखने को मिला, इस तरह का भी प्रचार हुआ। लेकिन बहरहाल हम अभी इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि जो पुराने नेता हैं कांग्रेस के, वो भी भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी उनको अपने यहाँ लेकर के और तवज्जो दे रही है, तरजीह दे रही है, बड़ा पद भी दे रही है। नए नेता तो आ ही रहे हैं, उन नए नेताओं को भी पद मिल ही रहा है। जैसे हिमंता बिस्वा शर्मा मुख्यमंत्री हो गए, मानिक साहा मुख्यमंत्री हो गए, ये सब अभी हाल के दिनों में कांग्रेस छोड़ करके आए हैं। BJP वंशवाद से ऐसे भी लड़ रही है कि तमाम वंशवादी नेताओं को बड़े बड़े पद दे रही है, लेकिन उस समय BJP में अगर कोई किसी बड़े परिवार का, किसी बड़े नेता का बेटा, पोता या बेटी किसी पद पर पहुंचते हैं तो उसको वंशवाद नहीं माना जाता है। एन टी रामाराव की बेटी डी पुरंदेश्वरी इस समय भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय महामंत्री हैं और वहीं भारतीय जनता पार्टी ने अभी कई और नेताओं को इस तरह से अपनी पार्टी में शामिल किया, जैसे एस आर बोम्मई हैं, उनके पिता, माफ करिएगा, बसवराज बोम्मई हैं, उनके पिता एस आर बोम्मई कर्नाटक के मुख्यमंत्री होते थे। अब वो ऐसा, अब बसवराज बोम्मई को BJP ने कर्नाटक का मुख्यमंत्री बनाया है। तो ये सब वंशवाद का, का प्रतिनिधित्व करने वाले नेता हैं। विजय राजे सिंधिया के पोते और माधवराव सिंधिया के बेटे ज्योतिरादित्य सिंधिया को भारतीय जनता पार्टी ने केंद्र में मंत्री बना रखा है और कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे जितेंद्र प्रसाद के बेटे जितिन प्रसाद को उत्तर प्रदेश में नेता बनाया गया। भारतीय जनता पार्टी के जो अपने नेता हैं, जो, जो ऐसे पुराने नेता जो जिन्होंने दशकों अपना जीवन दिया है भाजपा में, संघ से जुड़े रहे हैं, उनके बेटे पोतों की बात हम नहीं कर रहे हैं। वैसे तो बहुत सारे लोग हैं, ऐसे तो सैकड़ों नेता हैं जो जिन्होंने अपना जीवन खपाया है जनसंघ से लेकर के BJP तक, और अब उनके, उनके बेटे पोते राजनीति में सक्रिय हैं। इसमें कोई आपत्ति की बात नहीं है। वो BJP के अपने नेता थे और वो रिटायर हुए या उनका, उनका खत्म हुआ राजनीतिक जीवन, तो उनकी जगह उनके बेटे बेटियां, उनके पोते पोतियां आ गए, राजनीति करने लगे। उनकी बात नहीं कर रहे हैं। जो कांग्रेस में या दूसरी पार्टियों में जो बड़े नेता हैं, जो ऐसे, ऐसे नेता हैं जो वंशवाद की राजनीति का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो प्रतिनिधि चेहरा है, उनको भारतीय जनता पार्टी में लेकर के और उनको भी बड़े पद दिए जा रहे हैं या लगा करके रखा, वो अपनी पार्टी में लगा करके रखा जा रहा है, किसी बड़े पद की प्रत्याशा में वो लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहे हैं। तो इस तरह से ये दोनों सिद्धांत हैं कि कांग्रेस मुक्त भारत बनाना है तो उसके लिए कांग्रेस के तमाम नेताओं को BJP में शामिल कर लो, वंशवाद से लड़ना है तो कांग्रेस में वंशवाद का प्रतिनिधित्व करने वाले जो तमाम चेहरे हैं उनको BJP में शामिल करा लो, फिर वो वंशवादी नहीं रह जाते हैं। वरुण गांधी से लेकर के सिद्धार्थनाथ सिंह तक और मोरारजी देसाई के पोते से लेकर के और राजगोपालाचारी के पोते तक ये लोग किसी वंशवाद का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। अनिल, अनिल एंटनी भी नहीं करते हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया भी नहीं करते हैं, बसवराज बोम्मई भी नहीं करते हैं, डी पुरंदेश्वरी भी नहीं करती हैं। तो ये एक राजनीति का अनोखा सिद्धांत है जिस सिद्धांत के आधार पर भारतीय जनता पार्टी वंशवाद से लड़ रही है और कांग्रेस मुक्त भारत बनाने का काम कर रही है। धन्यवाद।
कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।